वल्सार स्टेशन पर स्रमीकों के लिए वतन लोट में ट्रेन की व्यवस्था करने में आई जहां भाजब के निताओं को प्रविस देने में आया था और कॉंग्रेस के निताओं को बाहर निकाला गया था कॉंग्रेस के निताओं को प्रवेस न देते घर्शन हुआ था पुलिस मेडिया और कॉंग्रेस के कार्य करताओं को स्टेशन पर ही रोकते राजकी रंग दिखने को मिला ट्रेन की व्यवस्था कॉंग्रेस द्वारा करने में आयी थी तब कॉंग्रेस द्वारा भी बताने में आया की समय बलवान है और कॉंग्रेस द्वारा बलसाड वैवर्टी तंत्र और पुलिस विभाग पर आरोप लगाने में आया अपके आपके बwy zur आपने पंदियु आपके निगें Greek минут अबिते हैं में ठ्वायित भी आपके अब एक सीठ आपे को गचा को इंदे में प्टायः जो आपके उनाइल, नाहिल, नाहिल, अकर नहीं के लिए हो। अगाजय हो अगाजर पर पर राजकाराण अने पक्षापक्षी मां कॉंग्रेसे तो फोतानी लोकसेवानी जे बावना चे ये बद्र रीते दर्शावी चे आजे जे श्रमीकों जई रहा चे एनी पासे थी गुजरात सरकाराने रेलवे ये बाडू लिदू छे अने कॉंग्रेसे ये बाडू चुकवेलू छे दर्एक श्रमीकना हाथ मां रोकडा पैसा आप्पाम आवला छे अने ये आप मिद्यानी रूबरू मां आप सवे बदाये जोयू छे के कॉंग्रेसे रोकडा रूपी आए पासे जारे बार्तिये जनतापाटी हैसू कईरू वह ट्रेन जे मन्जुर थे लिए बे मां थी एक थे गई जवाबदार अधिकारी हैम किदू कि मीजी ट्रेन ना पैसा नथी पर आया अमें पैसा आपाटी है अत्यारे केतो अत्यारे उन पैसा जमा करावी दो रोकडा पैसा मोकलो श्रमीको ने आजे एक ट्रेन जयी रही छे एक ट्रेइन नथी जती एनू पाप आ जिल्ला ना वईवट तंत्र अने भारतिय जन्ता पार्टी निउपर छे आ पाप कहीरू छे लोको है और आ पाप जे गरीब श्रमीको जे लोको है लोई रहेडी ने पिस्तालिस दिवस्ती जे परिश्रम वईट हो छे यहां जे मुश्केली ववेठी चे जे यातना वेठी चे यातना ने राजकिय रूप मा पुरूपांतरित करवा माटे अने भारतिया जनता पाटी बेश्रम रिते अने एना करता पण निष्ठूर अने नपावट रिते आ जिल्लानों वईवट तंत्र अने आ जिल्लाना कलेक्टर वर्तेला छे उन बवस्पस्ट पने केवा मांगूचू I am not going to means any words सब्दों माँँ कोई जग्या कचास राखवा माकतो नथी शुँ अश्रमी को पोताना वतन मा जवाना आता एनी पासे थी भाडू लेऊ ए कोई गुनों के कोई पाप हतू हतू, कोनी नजर मा, प्रजानी नजर मा, वईवट तंत्रनी नजर मा, पोतानी नजर मा भी आप पाप हतू अश्रमिको ने फोन करीने जान करों आवी के तमें आ आस्थर पर जाओ अने तमें पाइसा भरो तो तमें आउती काले ट्रेन माँ इकाइ चीनारू करवानों तू, रातना नव आगे सुकाम, शा माटे, अने ज़यारे कॉंग्रेसे तमने लखीन आपेलू छे आज दिन सुधी अत्यार सुधी जान करी नाथी अत्यार सुधी पाण हमने खबर पड़ी काले रात ना एटले अमे रातरे ने रातरे तमाम श्रमीकोंने जान करी अने एमने बोलाईवा अने जेतला आमारी पासे आमे जेतलानो संपर्क करी शेह का एलगभग सोड़सो जेतला श्रमीकोंने अमे बाड़ानी रकम रोकडी अने बड़ा पूरा हो आपे अमणसुल तर्फ सब्यों अमने। अचुवस–कता अचुअट में ठुशना में उपलकता हो क्योंड उपलकत सेधनी करता है पूरे देश में कोरोना महामारी की वज़े से लोकडाउन जारी करने में आया है एक तरफ केस बढ़ रहे है और तंत्रज्वारा विवित राच्यों में से लोगों को आने की पर्मिशन देने में आई है तब पारडी नगर में शुक्रवार के दिन महारास्ट्र के जलगाउं और आंध्रप्रदेश से 37 मुस्लिम सहीद दुसरे जोन में से 40 से ज्यादा लोग आते आरोग्य तंत्र में दोर्धा मच कई थी इन सबी को होम कोरोंटाइन करने की कार्यवाही शुरू की थी पारडी नगर में शुक्रवार को महारास्ट्र के जलगाउं से 25, अमदावाद से 6, करनाटक से 6, बरोडा से 1, फावनागर से 1, आंध्रप्रदेश से 7 और भूज से 1 व्यक्ति आये थे रेट जोन से आते अंध्रप्रदेश से आये 7 को यूनिटी हॉल में जबकि वाकी के सभी को खुद के घर में 14 दिन के लिए कार्यंटाइन करने में आया है जो कि महारास्टर के जलगाओं से इना पर्मिशन के आये 13 जितने लोगों के सामने गुनाह दर्ज करते पारडी पंतक में चक्चार मच गया था तब पारडी नगर में लोग सुरक्षित रहे और होम कोरंटाइन के बॉर्ड लगाए विस्तार में ना जाए यह जरूरी है होम कोरंटाइन हुए लोगों को घर में रहे कर नियमों का पालन करना चाहिए कोरोना महामारी की वज़े से पुरे देश में लोग डाउन जारी है तब पॉलिटेक्निक कॉलेज के चात्र द्वारा वतन वापसी की मांग की जा रही है उनके द्वारा एक मैने के प्रयास के बावजुद व्यवस्था तंत्रद्वारा वतन लोटने की व्यवस्था करने में नहीं आई यह चात्रा में से यूपी के 30 और बिहार के 10 मिलकर कुल 40 चात्रफसे हुए है उनके राज्य के कलेक्टर को मेल और 1077 पर कॉल करने के बावजुद कोई उपाई नहीं मिला तब यूपी बिहार के चात्रद्वारा भूख हड़ताल कर वतन वापसी की मांग की जा रही है मैनेजमेंट आपका इसमें कोई हल्प नहीं कर रहा है किसे तरीके से जी और आपके जहां पर आप जाना चाहते हैं आपके स्टेट का क्या हाल है वहां पर कि आपने बात किए हैं जो हमने अपने हाइं के जो भी मतलब हमारे डिश्टिकमजेस्ट रहं क्या कने उनको फोल्क किया नहीं नहीं कि वहां के जोでも हैं अंसे बात कीजिए वह किछ करेंगे उसके बाद हैं से हमारी बात नहीं वहें हमने मेल किया है उसका रिस्पोंस एक महीं नस हम पर जो 27 नमर है उसमें बेड़ करने लेकिन सबसके बात हैं रहया है कर रहे हो संतामा दी तो अभी क्या जा रहे हैं इसमें केपने अपने स्टेट में वहां दंने सब prone सबस्क्राइब कर नियुक्त कर कोई नहीं कर रहा नहीं कि लिए यह जो तीन लॉकडाउन चालू हो गया है तीनों लॉकडान में कोई भी टीचर मेनेज्मेंट आप से मिलने के लिए यहाँ पे लिए लिए बसकर जो जरूत होता है तो जोते हैं आधे आधे शेर नहीं आते हैं वहीं में बहुत करने के लिए यहां। वापी नस्दीकाए कुंता बटार तरफ पारडी के स्थानिक लोगों और पर प्रांतिस रमीकों को दमण प्रसासन द्वारा प्रविस्न देते मामला वलसाट कलेक्टर तक पहुचा है यह तीनों गाउं के पंचायत के हुद्यदार और स्थानिक लोगों ने सुक्रवार को कलेक्टर को लिखित परिपत्रदवारा रजवात की थी दमण प्रसासन गुश्रात को मिलते गाउं के रोजगार करने वाले लोगों को मनजूरी देने की मांग की थी वापी तैसिल की कुंता, वटार और अटक पारड़ी के 25,000 से ज्यादा लोग दमण की कंपनी में नौकरी करते हैं पर लोगडाउन की वज़े से हाल सभी कामधारों को दमण प्रसासन द्वारा प्रवेस नहीं दिया जा रहा है जिसको लेकर लोगों में गुस्से का माहौल चा गया था दो दिन पहले कुंता के रहीसों ने चक्का जाम किया था शुक्रवार को तीनों गाउं के रहीसों और पुद्देदारों द्वारा कलेक्टर को लेखे तरजवात करने में आई थे जिसमें बताया था कि कुंता, तरकपाडी, वडोली यह तीन गाउ करीबन दो किलोमीटर दूर है सबी विस्तार में स्थानिक और परप्राम्ति लोग रहते है जो दम्मण में उड्योगिक एकम में काम करते है दम्मण प्रसासन द्वारा प्रवेस की मंजूरी ना मिलते, ऐसे लोगों की हालत गंबिर बनी है दोनों प्रसासन मिलकर इस प्रशने का उखेल निकाले ऐसी मांग की जा रही है कौरोना वाइरस महामारी की वज़े से लोक डाउन 17 मई तक बढ़ाने में आया है तब दुसरे राज्ये के श्रमीकों का धेरिया खतम होते अपने परिवार के साथ आज रोज यूपी वतन लोटने पारडी से एकुल 81 परप्रांती श्रमीकों को मलसार रेलवे स्टेशन बेजने में आया पारडी GIDC में और दुसरे छोटे वेब पारी और नौकरी करते परप्रांती श्रमीक जो उत्तर प्रांती श्रमीकों को आज रोज वहिवटी तंत्र द्वारा पारडी बस टेपों के पास आरोगये टीम द्वारा स्केनिंग कर आरोगये प्रमान पत्र तयार कर बस द्वा वतन चाना चाते थे ऐसे लोगों की फैवटी तंत्र द्वारा लिस्ट बना कर जरूरी फॉर्म पर कर स्केनिंग करने में आया कोरोना के लक्षन नहीं है इसकी जाच करने के बाद रास्ते में चले उतना नास्ता और पाने की व्यवस्था करके वतन बेजने में आया यह 45 दिन के लोगडाउन के दोरन श्रमीकों की सेती बहुत गंफिर हुई थी और पतंग जाने की मांग की जा रही थी कामगीरी करिये छे अने पाड़ी तालुकामा गरे-गरे भी आमें कामगीरी करी छे अने आजे त्यारे समीकों वतन जाय रही आछे तो एक ट्रेंड मां जाई तो एक जिगे आती बिजी जागिया फेलाई नहीं पोरोना एना मांटे आमें खास कार्दी राखे छे अने दर करें आजे अने जे बाकी ना मुसाफर हो छे तरना माटे आजे आई आमें केंप लगायो छे तरवाना तस देमा एक्क्यांसी जिल्ला पेशंजरों ने वलसाट इल्मेस्टिशन खाते मोकलों मा आऊचे याथी ट्रेंबार आपडे दे बातना जिल्ला मोकलों मा आऊचे त कियांसी मंजूठ थाहिना आविए अनने अफ्ट्यार वेड़े मन ते जिल्ला मा स्टेशन मा पेश्टे गाटे रेज़े अने कौने सरकाहन करी अपड माईजी कौना दरा अचे रहा हो एकर वाहेटी संगड करवा मा आभी शे आनने अत्यारे माटे फूथ पेकेट्स अने पाणिनी बोटल साथे रवाने करामाँ से जिसी रस्टे हमने तखलीग ना पड़े अने तालुकानी हेल्थ टीम ज़ारा आई मेडिकल स्क्रीनिंग करामाँ से अने दरेगनी इदिविलेल सेटिफिकेट आतीने रवाने करामाँ ज़ाएगे वलसाट चिल्ला से उत्तर प्रदेश जाने के लिए स्पेशल ट्रेन चलाई जाएगी वापी वलसाट सहर में कहीं लोग जो बाहर से आये हैं वो लोग टाउन की वज़़ से फसे है करीबन देड़ मैने से लोग घर पर जाना चाहते हैं जिसको लेकर वलसाट कलेक्टर द्वारा सुचित कर लोगों को अपने गाउं जाने के लिए स्पेशल ट्रेन चलाई जाएगी जिसने लोग अपने वतन वापस लोटेंगे वापी तहसिल के उद्योग नगर में स्पेशल ट्रेन से शाने के लिए VIA हॉल के ग्राउन में नाम दर्ज कर टोकन दिया जा रहा है वापी बलीठा तहसिल में और वापी VIA ग्राउन में भी जो उत्तरभारतिय के लोग है उन्हें फलसाट से स्पेशल ट्रेन द्वारा उत्तरभारत भेजने का कारियर शुरू किया गया है जिसमें उत्तरभारतिय लोगों का नाम लिखकर उन्हें टोकन दिया जा रहा है और उन लोगों को टेलीफोन के मध्यम से ट्रेन कब निकलेगी उसका टाइम बताया चा रहा है वलसाट के आनास बजार के वैपारी आपूरती अधिकारी से परेशन हुए है वलसाट आपूरती अधिकारी वैपारियों को धमका कर काजू, बादाम, पेस्ता और आमरस मंगाते थे ऐसा आरूप बलसाड वैपारी एसोशियेसन ने आपूर्थी अधिकारी पर लगाया है बलसाड के वैपारियों के पास आमरस से दुगने पैसे वसूल करने की धमकी भी देते थे अगर वैपारी मना करें तो अधिकारी द्वारा केस करने की धमकी देने में आती थी इस मामली की जाचो ऐसी मांग की जा रही है इसकी अंतरगत आपुरती अधिकारी से पुछताच करने में आई तब उन्होंने मौन धारण किया था तो ओं भी मेंहेकारी जा आशाओय से घिया रही है यॉत नाख़ कोडल है। टेर रही है उपादी से शहा है। जा घाटी सतो तो भी मेंहें की जा आपाधी समय है। जी इस मी positively कोड़ारा उप्रमूखो देते जन्युख़ – गावाडति समय है मेंहें। जितला रूपयान रस थे तेना करता दस गणा पईसा तमने नुक्सान करिस। वो आउचू बपरेता हमारे सांजे बदा व्यापारियों ताने तमने खबर पाड़ पाड़ू हूं कौन छो अविरी ते काले पौना तन तन वागे एमना पर फण आवल अदम की भरेल। अविरी तेना करो अविरिथा उन आवन काले ख़िए जस्यतुम्लरणरट खवड़ू ह्यो स्व्यक व आणे जस्यत। पसिए काले अमें कंचाडी गया ते हैं ने दमकी आपी कि नी मोकला आपी तुम तमने जोई लेसों तमारा वजार मावी ने वह थो मार पाड़ी देशों तमने अभशी को अवसी नीकलू अर इतनी चर्चाव नी अमे जहरो एते आर मागाव हमे चाता भी एक वखत की तो हमे पुरा देश कोरोना महामारी का सामना कर रहा है तब यह संक्रमन ना फैले इसलिए वलसाट छिला में लोकडाउन का चुस्ति से पालन किया चाह रहा है बॉर्डर रे सील करने में आई है पुलिस 24 गंटे अपनी फरज निपा रहे है एक राज्य में से दुसरे राज्य में गैर कानूनी प्रवेस निसेत करने में आया है पर कई लोग कोरोना केस बाहर के राज्य से लेकर आते है और लोगों में डर का महौल फैलाते है महारास्टर गुजरात बॉर्डर के उमर गाउं की सरहत की बॉर्डर सील करने के बावज़ित लोग गैर कानूनी तरीके से महारास्टर से प्रवेस कर रहे है तब ऐसे लोगों को लेकर केस बढ़ते है कर दो लोगों में एकर रहे है झाल झाल झाल